जिला सोलन के बीबेन शेत्र में खनन माफिया काफी समय से सक्रिया है लेकिन खनन विभाग ने भी इस माफिया को खत्म करने की ठान ली है उनकी द्वारा जगा जगा चापे मारी की जो रही है इसके साथ सक्त नियम भी बनाए जो रही है यह जनकारी खनन अधिकारी दिनेश कुमार ने मीडिया को दे उन्होंने खनन माफियों को चतावनी देते हुए कहा कि वह खुद ही गैर कानूनी गती वीद्यों पर रोक लगा दे आम्यथा उन्हें इसके दुर्गामी परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं पिछले कुछ दिनों में विभाग द्वारा 180 चलान कि जा चुकी है जैसे ही मैंने डिस्टिक्स होनल में जोइन कि है जा माइनिंग ऑफसर तो हमने बहुत सारी जिसमा अबजर्व कि है अस्पशली बीबी एंटी एरिया बदी ब्रोटी बाला ना लगा कर्यों अप्रोटी एरिया में हमने कुछ जी ऐसी अबजर्व पिए जिसम माइनिंग माफिय जो है वो जुड़ा हुआ है लैंड ओनर्स के साथ उनके साथ लीज करता है और उसके बाद जो लीज लैंड होता है उसे अग्री कल्चर लैंड बनाने के हवाले वो उसमें मिलरल को सेल कर देता है इंटी ने तो अभी हमें कुछ दो तीन मेहने पहले दो दो तीन लैंड ओनर्स के हमें पता भी लगया और उनका हमने चलान भी किया हुआ है पर लैंड ओनर्स को हम यह वार्निंग भी देना चाहते है और बताना भी चाहते है कि इस तरह के काम वो बीवी अडी एनियो में ना करे क्योंकि इसकी प्रोवीजन्स जो है रूलों में वो बहुत स्ट्रिक्ट है और इसमें पांच लाग तक का चलान भी हो सकता है अभी हम और ज्यादा स्ट्रिक्ट होने जा रहे हैं लेक्स टू-3 मंद्स में इसका पता लग जाएगा और जो भी लैंड ओनर्स इसमें इंवाल्व है उसको अकॉर्डिंग ली एस पर रूल्स सुजार का है जहां पर अनौथराइस्ट स्टोरिज लोग कर रहे हैं और इसको आगे मार्केट बनाया हो उस चीज़ का सोलन एलिया में भी और कुमार हटी के रोड के साथ भी हमें बहुत सारे अनौथराइस्ट माइनर मिनरल डीलर हमें मिले हुए हैं जो कि बिना किसी पर अपार्टमेंट को भी बोला हुआ है ताकि वो उनको वहां से वकेट करवाये जाए एलियास को और इस तरह की इलिगल अनौथराइस्ट सेलिंग ऑफ मिनरल बंद की जाए